हेलो एवरीवन, सबसे बड़ी उलझन कि रोज़ क्या बनाया जाए। pulao बना लिया, biryani बना ली, आज ये मैजिकल डिश लेके आए हैं जो ना pulao है ना biryani, लेकिन है ये pulao biryani. pulao की तरह लाइट है और biryani की तरह chatpati है। हाफ कप ऑयल में खड़े गरम मसाले डालेंगे और हल्की आंच पे इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। दो मीडियम प्याज लेंगे, उन्हें अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। जब आपके घर में चिकन आती है तो उसे अदरक, लहसुन, दही, काली मिर्च, नमक, हरी मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च में मैरिनेट करके रख दें। ये दो दिन पहले मैरिनेट की हुई चिकन मैंने अभी निकाली है। तो प्याज ब्राउन हो चुके हैं, इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़े से प्याज रहने देंगे। फ्लेम को थोड़ा हाई कर देंगे और मैरिनेटेड चिकन डाल देंगे और तेज़ आंच पे चिकन का कलर चेंज होने तक पकाते रहेंगे। चिकन का कलर भी चेंज हो रहा है और साथ साथ भुनाई भी हो रही है। इसी दौरान आपने चावल भी भिगो देने हैं। फ्लेम मीडियम कर दें और 10 से 15 मिनट चिकन को अच्छे से फ्राई करें। नमक, मिर्च और हल्दी इसमें आपने डालनी है। मसालों का ख्याल करिएगा क्योंकि मैरिनेशन में हमने चिकन में भी नमक और मिर्च डाली थी। नमक और हल्दी हाफ हाफ टी स्पून और वन टीस्पून लाल मिर्च हमने इसमें डाली है। थ्री फोर्थ कप दही फेंट के रख लीजिए। अब जब चिकन अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो 20 मिनट के बाद इसमें हम दही शामिल कर देंगे और फ्लेम हाई कर दें। याद रहे दही डालते हुए फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए। उसके बाद मिक्स करने के बाद आप इसे हाई कर दें। साथ चावल भी हमारे बॉयल हो रहे हैं। अच्छे से भुनाई कर लें चिकन और इस कौरमे की। दही का पानी सूखने लगेगा, ऑयल ऊपर आने लगेगा, तब तक हमने इसके अच्छी तरह भुनाई करनी है। फ्लेम लो कर दें। साथ जो चावल बॉयल हो चुके हैं उनकी लेयर लगा दें। जर्दा रंग और वो तली हुई प्याज और धनिया ऊपर से डाल दें। लेयर्स लगाने के बाद हम इसे दम पे रख देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद दम से उठाएंगे और अच्छे से चावलों को मिक्स कर लेंगे। याद रहे ये pulao की तरह काफ़ी लाइट बनती है, ज़्यादा तेज़ नहीं होती मसालों में। pulao का मूड ना हो तो ये pulao biryani बनाई जा सकती है घर में। एक बार ये बना कर देखें, सब इसी की रिक्वेस्ट करेंगे। बहुत ही लजीज लाइट किस्म की biryani भी और pulao भी तैयार है आपके सामने। हमारी बेहतरीन pulao biryani रेडी है। सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। घर वालों को खिलाएं, सब बार बार इसी की फरमाइश करेंगे। recipe पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दिया करें साथ साथ। यकीन जानें ये इतनी लाइट है कि इसके बाद हार्ट बर्न भी फील नहीं होता, मैदे में जलन नहीं फील होती। फिर मिलेंगे एक और recipe के साथ।